तो भाई लो कैसे हूँ तो यार वेलकम दी बैक बैक दे वेलकम और स्वागत आपका एक विरा न्यू गलत सीन से भारे पड़े पड़े पपजिदो मुपाइल गिंप्ले वीडियो में अब देखो इस मैच में आपको देखने को मिलेगा कि क्यूं बोटों पे अक्तियाचार करने पे पापूप चड़ सकता है तो यहाँ पे मैं जोरदा रखाऊं और जो भी सीन होंगे यहीं पे होंगे होने ही वाले हैं फिलाल मैं उस कंटेनरों में उतरता हूँ भाया जी एक इक पिस्तोल तक मिल जाए बहुत बड़ी बात हो जाती लेकिन वहाँ पे कुछ भी नहीं मिलता लेकिन यहां भेरा हुजा के एक डीप ही मिलती है और देखो आगे क्या हो रहा होता है आगे एक बोट को पकड़र के अत्याचार चल ला होता है और देखो क्या गलत सीन अब जब मैं दूर की तरफ होता हूँ भेराउस के अंदर ये चार बंदे एक अकेले बॉट को पकड़ के उसकी पेटी बिना रहे होते हैं बहुत बेरे मिने से पेला मैं कहता हूँ अचानक से आता हूँ लेकिन इनको हो सखबर ही नहीं है और हो सखबर होगी भी कैसे cahum के cahum antibiot पेलने में लगें हे थे और इसलिए मैं कहता ओन जार बाटोपे अत्याचार बिल्कुल नहीं करना चिये तो चलो अब बात पलट देता हूँ मैं बॉटों के आत्या चार से बात हटा कि यार बात करते हैं काफी बढ़िया बंदे आ रखे हैं जोर्ज में चार किल मुझे पहले ही मिल चुकी है और आगे अभी और भी बंदे बैठे पड़े हैं और सबसे बढ़िया बात ये कि यार मैं बॉट का बदला ले चुका हूँ मजा टैप आ गया और यार मैं सही बता रहा हूँ जिंदगी में मुझे जितनी भी गालिया पड़ी हूँगी न उसमें से सबसे ज़्यादा गाली बॉट लोग देते हूँगे मुझे मतलब एक तरफ मैं बोल ला हूँ कि भाईया बॉटो को छोड़ दो अत्या चार मत करो उन पे दूसरी तरफ बेर रहमी से तब तक गोली चला रहो जब तक बॉटो की पेटी न बन जाए मेरे ख्याल से सकारेर मेरी रिलोड पे लग गई थी नि तो यार दूसरे भाले की भी पेटी बना देता खेर जो भी हो बॉटो को तो पेल लिया लेकिन अब उस बॉट का बदला लेने दो असली बंदे आ रहे हैं और मैं फस चुखा हूँ या अंदर पे और ये दोनों बंदे न जाने कहां से आते लेकिन जितनी भी तेजी से ये लोग आए उससे दो गुना जादा तेजी से ये लोग लोबी में वापिस जाएंगे मतलब यहाँ पे फाइट भीडी रीती मुझे लगा यार बहराउस में बैठे होंगे और ये एक और बोट आ गया मतलब मैं समझे नहीं पा रहा हूँ जिस मैच में मैं ये बताना चाहता हूँ कि यार बोटों पे अत्या चार नहीं करना चाहिए उसी मैच में तीन-तीन बोट मेरे मुग के सामने आ रहे हैं अब कैसे नमारू यार तीन किल तीन केड़ी बहुत बढ़ी होती है अब देखो कोई है नहीं खाली है सुनसान बहौल चला है तो भहिया बोट की बेसक पेटी बनाओ लेकिन जो उन चार बंदों ने सीन किया कि यार मैं बगल में खड़ा हो चुका हूँ और वो फिर भी बोट पे पेल ले तो यार दिक्कत हो जाएगी उस टेम खेर उसके बाद जोर्ज बिल्कुल खाली हो चुका है या तो केमपर बचे होंगे और उसके बाद मैं सीधा रुजोक आ जाता हूँ अब ये वाला सप्रे इतना सरम नाग था कि भाईया रजाई पे मूर डालके सूजाना चाहिए मुझे बिल्कुल सूजाना चाहिए मतलब तुभारे भाईय ने 40 गूली चलाई और 40 पे से सिर्फ 4 गूली चली लेकिन ऐसा नहीं कि भाईया मैं सरम मान के चल दूँगा ऐसे नहीं बे सर्मों की तरह बिल्कुल गाड़ी ठोक देता हूँ अब सही यार मतलब लंबे सप्रे नहीं मारने पड़ेंगे ठिक ठाक सप्रे देंगे क्लोज रेंज में देंगे अब बंदे आगे की आगे वाले घर पे बैठे पड़े हैं और मैं इधर पर आता हूँ तो देखो वो नौक मेरा टीमेट कर गया था लेकिन जहां तक मुझे पता है उसके टीमेट लोग इधर जिंदा हैं अभी भी तो करना क्या यार बंदर हो की तरह उचल कूट करते वे आगे वाले घर पे चिपक जाऊँगा पिल्कुल खिड़के के अंदर गुज जाता हूँ और इसके ठीक आगे पे ही देखो कहा होते हैं बंदे अब यहां पे जो सीन हुए जब पहले बंदे को पेला उस सीन को कहते हैं साप की दाड़ी में तिनका मतलब यार जो साप बनने की आदत है वो कभी भी नहीं चूटती कुछ लोगों की घर हो जाड़ी हो जंगल हो कहीं पे भी कुछ भी हो भाई लेटना जरूरी है तो वो अब बाहर खिड़की के सेड लेटा होता है खिड़की है कि पता नहीं क्या ही जगाई ये बहुत सस्ता घर है ये लेकिन मैं उपर से बिलकूल देख लेता हूँ और भाई को धेड़ बैड नौक करके सीधा रस करते हैं अब देखो बढ़िया सीन ये है कि आर आखिर कार ज मिल जाता है इसका मतलब मेरे सस्ते सपरे थोड़े से कम सस्ते हो जाएंगे तो डिरोप की तरफ जा रहा हूँ धेड पैड बंदे आएंगे बहुत जादी लड़ाई होने वाली है सस्ता सपरे दबा की देखने को मिलेगा लेकिन उससे पहले हम धेड पैड बात कर लेते है हमारे सपॉंसर की तो यार इस एप या फिर वेबसाइट का नाम है एक एकस बैट जिसकी मदद से आप कई सारे गेम्स क्रिकेट फुटबॉल बॉली बास्केट बॉल और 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 बी कई सारे इसपोर्स पे बैट बुट लगा सकते हैं और अपनी प्रेडिक्शन स्किल्स के होगी बिल्कुल टोप में और इसे के साथ आगे डिरॉप होता है पानी में डिरॉप लेकिन यार बंदे मेरी तरह बहुत धीट होते हैं अंदर घुसके लूट के आ जाते हैं अब मुझे लगा थायार चैक्स मिल चुका है सप्रे महंगा टैप का दूँगा बिल्कुली लेकिन सप्रे बिल्कुल सस्ता रहता है बस डैमेज दे पाता हूं मैं लेकिन टैंसन मत तो आगे जाके जड़ी में एज़स होने वाला है और हमारे भाई नदी किनारे पत्थर के पास साप बने वे होते हैं तो डैमेज मैं फिर से देता हूं लेकिन यार बंदा बचके मेरे ख्याल से उस पत्थर के पिच्छे जा चुका है तो मैं नेट करने की कुशिस करता हूं निट बरबाद करने की कुशिस करता हूँ और मेरे को ये नहीं पता कि उस बंदे ने कौन सी गन चलाई लेकिन यार जो भी गन चलाई बहुत बुरी तरह चलाई सीधा सर पे बजा दिया और हेल्थ की ऐसी तैसी हो गई तो मैं हील हूल करता हूँ वो बंदा उसको भी डैमेज वाए थोड़ा सा तो भाई भी हील हूल करेंगे और लेकिन उतने में ही पीछे से एक गाड़ी आ जाती है और यहां पे मैं गलती से जाड़ी और गाड़ी दोनों में एक ही टैम पे अजज़स कर देता हूँ मतलब गाड़ी जाड़ी के पार से जारी हो तिये मैं बोलता हूँ यार गूली की कमी नहीं है अंधा चलाओ वैसे अब कमी होने वाली यार काफी काफी बर्बाद कर चुका हूँ मैं और साथी साथ पीछे एक बंदा पानी में पूरी जान से चलांग लगा चुका है लेकिन यार सांस लेने बाहर आना ही पड़ेगा और जब बाहर आए गयार मैं यहीं पे रुका पड़ा हूँ और उस बंदे की सारी मेहनत पेटी में मिल जाती है मतलब यहां से मेरे को हेट सोट रूट सोट दिया भाई ने पानी में चलांग लगाई जान रगा कि वहां तक तेरा उसके बाद जैसे बहर आयार मैं यहीं पे बैटा पड़ाऊं और यहीं से बैठे बैठे बने की पेटी भी बना देता हूं और यहां पर मैं सुच राथा कि यार जो बी एक्शियों बचा कुछा था सब कुछ यहीं हो चुका है अब दुबारा बंदे ढूनने जाना पड़ेगा लेकिन यहाँ पर आके पता चलता है कि यार वो जो गाड़ी गई थी जिस पर जाड़ी पैजस किया तुम्हारे भाई ने वो गाड़ी उपर ही कहीं रूकी है और वो न जाने किस से भाइट ले रहे हैं बहुत को न पेल ले हूँ खेर जो भी हो करना क्या था मैं बोलता हुआ इससे पहले वो आपस में ठिल जाए हम उन पे अंदार रस कर देते हैं और ये वाला साप मेरे मूँ के सामने से मतलब यहीं पे गाड़ी गुमारे हम हमारे सामने से किल लेके भग जाता है और उस बंदे को भी वही पे जाना था जहां पे साम लेटा बैठा है ये भी यह नहीं कि यार गाड़ी आ रही है गाड़ी पे सप्रे दे दूर नहीं भईया हम तो किल नहीं देंगे हम साम को ही किल देंगे तो वो वंदा इधर पे आता है और इधर साप दैस लेता है और इसके बाद हम साप को पकड़ लेते हैं खेर उसके बाद सब कुछ खाली हो जाता है आखिर कार जाके वहाँ पे सारी सीन कतम होते हैं और वहाँ से निकलने के बाद मुझे यसनाया पलियाना जाना पड़ता है अब देखो ये जगा मुझे भी पसंद नहीं है इतने सारे गर इतने बड़े गर यार camping दबा के होती है और देखो ये जगा मुझे बेसक पसंद नहीं है लेकिन यार किल तो करनी पड़ेगी केटी किसको बसन नहीं है तो किल बढ़ाने के लिए मुझे यहाँ पे भी रस करना पड़ता है और सामने वाले घर पे दो सकोड आपस में लड़ भीड़ रही है बिल्कुल और आते आते यार मैं काफी ज़्यादा लेटो चुका हूँ मतलब छत पे जाके पेटी पूटी बना चुके हैं बंदों की और मैं काफी देर पेदारा रहा हूँ लेकिन जो भी बचे कुछे बंदे यार उन्हें पेलने की फुल तैयारी है अब देखो ये एक वज़ा है कि मुझे ये जगा बिल्कुल पसंद नहीं है रस करने में बहुत ही ज़्यादा दिक्कत होती है और ठीक से पता भी नहीं चलता है और कौन कहां पे क्या करके बैठा है लेकिन अब घुश चुके तो यार पिलना भी पड़ेगा और आओ जरा इस लो मोसन में देखते हैं क्या सीन हुए मैं बाहर गया मैंने एक एम से डेमेज दिया उसके बाद मैं कवर में आने की पूरी कोशिस करता हूँ मानता हूँ उस बंदेरे गोली मारी ना ही मेरा वेश डेमेज हुआ ना ही हेलमेट और यार ऐसा लगा की सिर्फ एक गोली में एक परतिसेत हेल्थ बाकी है अब मुझे नहीं पता उजी इतनी जादा खतरनाक कब हो गई कि यार एक गोली में इतनी हेल्थ ले जाए मैं मानता हूँ उजी खतरनाग गन है लेकिन यार ये कुछ जादा ही डैमेज हो गया मेरे ख्याल से हो सकता है वो बंदा लैग हो रहा हूँ खेर जो भी हो जैसे तैसे करके जिन्ना हूँ मैं यहाँ पे और दोनों बंदे रिवाइब हो चुके उपर पे और होंगे अब गलत सीम और यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ दो बंदों को पेलने के लिए हमें इतना सारा टाइम लग रहा है और ताबे पे सुहागा करने के लिए भाई ने समूग भी कर दिया है अब तो और भी रस नहीं कर सकते खेर मैं भगते वे नीचे आता हूँ क्योंकि आर बंदे ने बहुत डेमेज दे दिया था नीचे आके हील हूल पेलता हूँ और इन लोगों ने सारे समूग इसी घर पे फेग दिये हैं और अब समूग में एज़स देखने को मिलेगा मैं नहीं करूंगा एज़स वो लोग करेंगे और ये लोग नजाने कब कहां कूच जाते हैं और समूग में ज़स करके हमारे भाई को नोग कर देते हैं अब टूवी वन करना पड़ेगा और जिस हिसाब से उस बंदे ने पहले उजी पटकाई थी मुझे लगनी रहा था यहाँ पर मैं बज भी पाऊंगा मतलब एक गोली से 90% से जादा हेल्थ कायब हो गई तो यार इस बार तो खुला रस कर रहा है इस बार मेरी पेटी बन जानी चीए थी लेकिन किसमत चमक गई उस भाई ने सारी की सारी गोलिया मिस कर दी अपनी और मैं एक एम चिपका बैटा और यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ दो किल मिलती है मुझे मतलब दो बंदों को पेलने के लिए इतना सारा टैम वेस्ट हो गया यार की क्या ही बताऊं अब देखो वहाँ पे दो बंदों को पेलने के लिए गंटों भर लग गए लेकिन अब यहाँ पे आगे वाले घर पे भी दो बंदे बैठे पड़े हैं और इन लोगों की पूरी तयारी होती है घर पे कैम्प करके बैठने की दिख भी नी रहे कोई और नेड फटने का इंते जारतों मैं ऐसे कर रहा था कि न जाने क्या ही हो जाएगा एक नेड से पूरे चार बंदे पेल जाओंगा मैं ऐसे रुक रखा था और हुआ कुछ भी नहीं बिलकुल कुछ भी नहीं हुआ अब यहाँ पर मैं सोच रहत है कि यहाँ पर हुआ आराम से पेलेंगे जल्दी बाजी नहीं करेंगे लेकिन हमारे भाई को पूरी जल्दी होती है अंदर घुचने की भाई अंदर घुचते और भाई के गूलिया गुसा दी जाती है लेकिन मैं टेम पे पीछे आजाता हूँ और पेल देता हूँ और यहां पे देखता हूँ तो यार बंदे पे गरोजा पड़ी बैठी है अच्छा हुआ मैं एक एम से सर पे गूलिया लगती है मेरी हाँ तुक्कों में लगी लेकिन यार बहुत ही बढ़िया हुआ सही तुक्के लग गए और उसके वज़र से जल्दी ठील जाता है वो खैर वहाँ पे दो बंदे पेलने के लिए दो मिनट भी नहीं लगे बहुत जल्दी अंदर गुसे पेल दिया और निकल लिया मासे और यहाँ पे आगे एक बंदा गाड़ी लेके गुसा है अब देखो नेट कैसे इस्तमाल किया जाते हैं यह भाई हमें बताएंगे यहाँ प इस बंदे ने चार सेकंड के अंदर चार नेट फेक दिये मतलब यहाँ पे मैं नीचे बैटके गिने जा रहा हूँ एक नेट दो नेट तीन नेट कब खतम होगा चार नेट फटते हैं उसके बाद आखिर कार जाके नेट खतम हो जाते हैं अब भाई ने दिमाग बढ़िया लगा है हना चार के चार नेट फेक दिये लेकिन हम लोग थे बहुत ही जादा आलसी हम लोग सीधा नीग उसे हम लोग नीचे बैठे रहे आराम से रुके रहे और उसके बाद अंदर गुसे और वो बंदा उस छोटे कमरे में बैठा पड़ा है तो यार मेरा नेट कैसे नह आप से पूछ रहा हूं ये बंदा कैसे नहीं मरा नेट से नेट बिल्कुल कुक करके फेका बिल्कुल कमरे के अंदर गया नेट सिर्फ और सिर्फ डेमेज हुआ और देखो जब भी मैं उस कमरे में बैठता हूं और जितने भी बार उस कमरे में नेट आया है मैं हर बार ठी रहूं और ये सीन देखके न मेरा पूरा का पूरा विश्वास हट चुका है नेट से मैं सोत्रा यार अपसे नेट उठाओ ही ना मतलब उस छोटे कमरे में नेट फेक के बंदा नीठ हिला तो यार इनसान का विश्वास कैसे नहीं अटेगा नेट से अब यार मैं ये नहीं समझ पाता कि कुछ रोगों को गाडियों से क्या दुस्मनी है मैं तो गाड़ी के पीछे भी नहीं बैठाओं फिर भी गोली चलाए जा रहे हैं गाड़ी पे और इन लोगों का लगता है कि यार गाड़ी फोड़ने के बाद ये लोग पूरे चोड़ में उपन से रस कर सकते हैं मतलब यहां पर मैं ठीपी पी लेके बैठ के देख रहा हूं बंदा बगे जा रहा है उपन में तो मैं चैक्स निकालता हूं सस्ता सप्रेक काम कर जाता है और उस बंदे की पेटी बन जाती है अब बस एक ये बंदा बाकी है जो कि यार समोक कर चुका है तो हां बाई समोक से बगते वे आएंगे और देखो मेरे पे नेड तो बाकी नहीं थे लेकिन मैं अपने टीमेट से नेड ले लेता हूं बेसरमों की तरह और यार आखिरकार चार नेड के बाद कुछ होगा यहां पे तो एक खुले में लेटे हुए सांप को पेलने के लिए मुझे चार नेड फेकने पड़ते हैं मैं समझ गया यार अगर मुझे किसी को नेड से ठिलाना है तो मुझे चार नेड फेकना चाहिए मतलब चार बंदे बैठें तो यार 16 नेड करने चाहिए मुझे तब जाके कुछ उखड़ेगा बहुत ही बुरा यार बेकार है बाई मैं सोच रहा हूँ गोलिया भड़लू हीलिंग भड़लू लेकिन नेड जो तीन उठा के मैं भकता हूँ यार छोड़ दू उन्हे उठाना कुछ काम का नहीं है भाई कमरे में नेड फेका बंदा नीठेला विश्वास हड चुका है दिल तूट चुका है खैर आज की वीडियो में इतना है भाई लोग आगरी बंदा ठिल गया नेड से बलही तीन चार नेड करने पड़े लेकिन यार ठिला तो सही कम से कम तो बस भाई लोग आज के वीडियो में इतना ही बहुत बहुत सुक्रिया वीडियो देखने के लिए जाते जाते मेरे इन सस्ते नेड के लिए लाइक पेलना मत बूलना और देखो बाटों पे अत्याचार कर रहे हो तो यार सोच समझ के करना गलत सीन भी हो सकते हैं तो बस भाई लोग आज के वीडियो में इतना ही जाते जाते एक एक्स बैट चेगल करना मत बूलना उसके लिंक कमेंट सेक्शियों में होगी बिलकुल टोप में तो कल मिलते हैं यार बाई बाई झाल बाई